जब भी आप कोई चीज़ पढ़ते हो और उसको ज़्यादा टाइम तक याद नहीं रख पाते हो, कभी सोचे हो ऐसा क्यों होता है? अगर आपके साथ ऐसा हुआ होगा तो आप ये ज़रूर सोचे होंगे दैट मेरा दिमाग कमज़ोर है इसीलिए मैं याद नहीं रख पाती हूँ, क्या मेरा कुछ प्रॉब्लम है, मैं चीज़ों को याद नहीं रख पाती हूँ, ऐसा ही ना। But let me tell you one thing, you are absolutely wrong. और वाई? क्योंकि ये प्रॉब्लम सिर्फ आपका नहीं है, सबके साथ ऐसा ही होता है। जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी तब मैं अक्सर प्रोविजंस को याद नहीं रख पाती थी, बट जो टेक्निक आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी वो आप सुनने के बाद आप छोटा से छोटा कंसेप्ट बिल्कुल याद रख सकते हो और बहुत ही लंबा टाइम के लिए आप इसको याद रख सकते हो। आपको मतलब दोबारा इसको रिवीजन भी देना नहीं पड़ेगा। और ये टेक्निक मैं पिछले चार साल से फॉलो करती आ रही हूँ। सो हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल decode the law में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हमारा जो ह्यूमन ब्रेन है वो छोटा से छोटा चीज़ को याद नहीं रख पाता है। जब भी आप उस छोटा चीज़ को कोई बड़ा चीज़ के साथ कनेक्ट करके पढ़ोगे या फिर याद रखने की कोशिश करोगे तब वो चीज़ आप बहुत लंबा टाइम के लिए याद रख सकते हो। बीइंग अ Lawyer हम लोगों को बहुत सारा एक्ट्स के साथ, बहुत सारा प्रोविजंस के साथ डील करना पड़ता है और अक्सर ऐसा होता है हम लोग बहुत सारे प्रोविजंस याद नहीं रख पाते हैं, भूल जाते हैं। और कॉलेज लाइफ में मेरा ये जो भूलने का प्रॉब्लम है ये बहुत ही मतलब मेरे ऊपर एक डर के जैसा हो गया था। मतलब डर लगता था अगर कोई क्वेश्चन मतलब मेरे को पूछा जाए और मैं भूल जाती हूँ उसका आंसर, तब क्या होगा। बट जब मैं ये टेक्निक डिस्कवर की, मैं बहुत टाइम तक बहुत सारा छोटा से छोटा चीज़ को बहुत लंबा टाइम के लिए याद रख पाती हूँ। चलिए एक एग्जाम्पल दे करके आपको बताती हूँ कैसे आपको चीज़ों को बेयर एक्ट का जो रॉ प्रोविजन है उसको याद रखना है। तो जब से एक trailer रिलीज़ हुआ है, रिसेंटली एक Bollywood Movie का trailer रिलीज़ हुआ है और जब से ये trailer आया है तब से मैं डिसाइड कर ली थी मैं ये वीडियो बनाऊंगी ताकि आप सभी लोगों को ऐसा एक टेक्निक के बारे में पता चले कैसे बेयर एक्ट का जो रॉ प्रोविजन है उसके साथ Bollywood Movie को कनेक्ट करके आप प्रोविजन को बिल्कुल मतलब एकदम आपके दिमाग पर फिट कर सको। और मैं कोई मसालेदार मूवी की बात नहीं कर रही हूँ जहाँ पे मतलब मसाला वसाला डाल के मेरा करण अर्जुन आएंगे ऐसा वाला मूवी मैं देखने के लिए नहीं बोल रही। ऐसी कुछ मूवीज़ के बारे में बात कर रही हूँ जो एकदम बेयर एक्ट का जो रॉ प्रोविजंस है उसको इनकॉर्पोरेट किया गया है। एकदम कोई मेलोड्रामा नहीं, डायरेक्ट ऑन पॉइंट पर है। बेयर एक्ट का जो प्रोविजन होता है उसको डिकोड करने के लिए आपको बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स को मतलब अलग करना पड़ेगा। सो डिकोड करने का भी बेयर एक्ट का जो प्रोविजन है उसका एक तरीका होता है जो आपको कहीं पर भी सिखाया नहीं जाएगा। प्राइवेट ट्यूशन, लॉ कॉलेजेस में तो बिल्कुल भी नहीं। So let's dive in. तो सबसे पहले जो मूवी के बारे में मैं बात कर रही हूँ वो है दृश्यम, ठीक है। दृश्यम टू मूवी का trailer आ गया है, बट मूवी 18 नवंबर को रिलीज होगा, ठीक है। तो दृश्यम जो मूवी था वो एकदम कम बजट में मतलब 38 करोड़ में इसको तैयार किया गया है और इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है 100 करोड़ से भी ज़्यादा।
वेट वेट मैं आपको कोई मतलब Bollywood Movie के रिव्यू वगैरह ऐसा कुछ चीज़ नहीं बता रही हूँ, बट बीइंग अ Lawyer मैं बहुत सारा मूवीज़ देखती हूँ और वाई इसका रीज़न यही है दैट बेयर एक्ट का जो प्रोविजन है, जो ऐसा कुछ मूवीज़ है वहाँ पर बिल्कुल इनकॉर्पोरेट ऐसा किया गया है जैसे कि आप एक बेयर एक्ट पढ़ रहे हो। और जब भी मैं मूवी देखती हूँ मेरे को ऐसा लगता है कि बेयर एक्ट पढ़ने का कोई ज़रूरत भी नहीं है। जब मैं मूवी देख रही हूँ बेयर एक्ट मतलब अपने आप मेरी ब्रेन पर उसका एक रिविजन होता चला जा रहा है, ठीक है। तो disclosing my secret how to remember a particular provision of law, क्योंकि लॉ को सिर्फ पढ़ना या फिर उसको पढ़ लिया रट लिया इससे कोई भी काम नहीं बनेगा। उसको याद रख के पर्टिकुलर प्लेस पर आप जब उसको एप्लीकेशन करोगे तभी माना जाएगा दैट आपका पढ़ाई है वो सक्सेसफुल हुआ। So execution is more than anything else. तो सबसे पहले Bollywood Movie जो दृश्यम 2 वगैरह ऐसा जो मूवी है वहाँ पर Indian Evidence Act का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट, जो हर एक Lawyer को, लॉ स्टूडेंट को, अगर आप एक जज बनना चाहते हो तो सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर अगर आप एक प्रैक्टिसिंग Lawyer हो ग्राउंड में प्रैक्टिस करने के लिए, चीज़ों को प्रूव करने के लिए, ये सारा पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले Indian Evidence Act का जो डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई, ये जो कंसेप्ट है जो Section 11 में इनकॉर्पोरेट किया गया है, इसको बहुत ही खूबसूरत तरीके से इस मूवी पर दिखाया गया है। और आप में से जो लोग ये मूवी को देखे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए कनेक्ट करते हैं बेयर एक्ट का जो प्रोविजन है और मूवी में क्या दिखाया गया है उसको एक साथ। 2 अक्टूबर विजय सालगांवकर एंड उसके जो फैमिली है पणजी में गए सत्संग अटेंड करने के लिए और 3 अक्टूबर वहां से वापस आए। और जो सैम है उसका मर्डर कहाँ पर हुआ था, कभी देखे हो मूवी को बिल्कुल ध्यान से, मटिकुलसली। सैम का मर्डर हुआ था पोंडोलेम जो पुलिस स्टेशन है उसका जुरिस्डिक्शन के अंदर सैम का मर्डर हुआ था। और जो सत्संग था वो कहाँ पर हुआ था, वो पणजी में हुआ था। नाउ यहाँ पर एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन अराइज होता है दैट विजय सालगांवकर उनका जो फैमिली है वो सैम का मर्डर किया है या फिर नहीं किया है। सारा का सारा एविडेंसेस है उसको मिटाने के लिए जो कंसेप्ट का सहारा लिया गया और वो है doctrine of alibi, section 11 of the Indian Evidence Act. ये सेक्शन पर कुछ भी नहीं, सिर्फ दो सब क्लॉजेस और यही दो सब क्लॉजेस मोस्ट पावरफुल एलिमेंट है Section 11 का, और ये बहुत खूबसूरत, बहुत ब्यूटीफुली पिक्चराइजेशन किया गया है। डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई का मतलब होता है एल्सवेयर और समवेयर एल्स, ठीक है। और इसका हिंदी का मतलब आप यहाँ पर देख सकते हो। ये पर्टिकुलर डॉक्ट्रिन फिजिकल प्रेजेंस के ऊपर बात करता है, मतलब जहाँ पर कोई क्राइम हो रहा है और क्राइम स्पॉट पर आपका प्रेजेंस था या फिर नहीं था, इसके बारे में डील करता है। इस सेक्शन को समझने के लिए इसको डीकोड करना पड़ेगा, और आप ये कैसे करोगे? अगर आप ये डिकोड नहीं करोगे, आपको प्रोसेस ही नहीं पता है, तो आप कोई भी सेक्शन को ज़्यादा टाइम तक बिल्कुल भी याद नहीं रख पाओगे।
और ये सारा टेक्निक्स कहीं पर भी आपको सिखाया नहीं जाएगा। तो चलिए लेट्स डिकोड दिस सेक्शन. और डिकोड करने के लिए एक छोटा सा पेंसिल ले लिया और चलिए शुरू करते हैं। When facts not otherwise relevant, इसको अंडरलाइन करना पड़ेगा, एंड बिकम रेलिवेंट, ठीक है, इसको भी अंडरलाइन कीजिए। मतलब एक फैक्ट जो अदरवाइज रेलिवेंट नहीं है बट वो रेलिवेंट कब हो जाता है, इसका मतलब एक जो फैक्ट है वो अदरवाइज रेलिवेंट नहीं होता है, वो सब्सिक्वेंटली कोई और अलग चीज़ के साथ जुड़ के वो रेलिवेंट हो जाता है। कोर्ट में सबसे पहले डिसाइड किया जाता है what is the fact in issue या फिर रेलिवेंट फैक्ट। तो sub clause 1 that if they are inconsistent with any fact, inconsistent इसको अंडरलाइन करना पड़ेगा, with any fact in issue और relevant fact. So fact in issue and relevant fact, इसका मतलब क्या? सपोज मैं आपका मर्डर किया हूँ, ठीक है, मैंने ही आपका मर्डर किया है या फिर नहीं किया है, आपको मर्डर करने के लिए मेरा मेंस रिया क्या था, मतलब मेरा मेंटल एलिमेंट इंटेंशन क्या था, आपका मर्डर करने के लिए क्या मैं ये पेंसिल का ही यूज़ की थी या फिर नहीं की थी। तो ये सब चीज़ों को फैक्ट इन इशू बताया जाता है और इसको ही एविडेंस दे करके, एविडेंस एड्यूस करके प्रूव करना पड़ता है। अभी नेक्स्ट सब क्लॉज देखिए, यहाँ पर बोला जा रहा है इफ बाय देमसेल्व्स और in connection with other facts, मतलब इफ बाय देमसेल्फ मतलब वो खुद ब खुद या फिर in connection with the other facts, ठीक है, the facts they make the existence और non existence of any fact in issue और रेलिवेंट फैक्ट हाईली प्रोबेबल और इम्प्रोबेबल। हाईली प्रोबेबल और इम्प्रोबेबल इसका मतलब क्या है, तो Drishyam Movie के साथ कनेक्ट करते हैं। देखिए, सो विजय का फैमिली 2 एंड 3 अक्टूबर पणजी में थे या फिर नहीं थे, या फिर जो मर्डर हुआ है सैम का उस पर्टिकुलर प्लेस ऑफ क्राइम में मौजूद थे या फिर नहीं थे, ये जो पर्टिकुलर फैक्ट है यही बनाता है इस फैक्ट को हाईली प्रोबेबल और इम्प्रोबेबल। सैम का जो प्लेस पर डेथ हुआ है उस प्लेस में उनका प्रेजेंस था या फिर नहीं था इसके साथ। और एक इंपॉर्टेंट टर्म दैट वो है इनकंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट मतलब सपोज आप रोज पढ़ाई करते हो, आपको बुखार हुआ है, आप फिर भी पढ़ाई करते हो, तो इसका मतलब क्या, आप बहुत ही कंसिस्टेंट हो, आप एक डेडिकेटेड सोल हो। बट 2 दिन पढ़ाई करोगे, 4 दिन ब्रेक लोगे, इसका मतलब क्या, आप हाईली इनकंसिस्टेंट हो। तो पर्सनली नहीं लेना है, सिर्फ एग्जाम्पल देने के लिए बता रही हूँ। इसका मतलब क्या, एक फैक्ट जो हाईली इनकंसिस्टेंट है with the fact in issue या फिर रेलिवेंट फैक्ट, वो लोग छोटा से छोटा हर एक चीज़ का बिल कलेक्ट करना चालू कर देंगे, जैसे कि बस टिकट, सब्जी का बिल, टेलीफोन का बिल, केबल का बिल, ये सारा का सारा चीज़ वो कलेक्ट करना चालू कर देंगे ताकि वो लोग प्रूव कर सके उनका जो एलिबाई है उसको बहुत ही स्ट्रॉन्ग कर सके। और यहीं पे ही मैं आपको बताना चाहूंगी एक सबसे important case law honourable Supreme Court in the case of Bhutnath Pandey versus state of Uttar Pradesh. ये केस में बताए थे फैक्ट ऑफ प्रेजेंस, मतलब जो प्रेजेंस है एक्यूज्ड का on the place of occurrence, मतलब जहां पर क्राइम हो रहा है इसके बारे में बताए थे। और यहीं पे जो टर्म इनकंसिस्टेंट सेक्शन पर यूज किया गया है इसका मतलब क्या हो सकता है, इसका मतलब something which is repugnance, opposition, antagonism या फिर लीगल कॉन्ट्राडिक्शन या फिर something which is not in agreement. और यहाँ पर जो डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई का जो केस होता है, यहाँ पर burden of proof accused person के ऊपर डिपेंड करता है। ये सारा का सारा चीज एक एक्यूज्ड को कोर्ट में मैजिस्ट्रेट को सेटिस्फाई करना होता है in order to you know जो उनके ऊपर ब्लेम लगाया गया है उसको झाड़ के फेंकने के लिए। डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई का जो सारा मेन फैक्टर्स है, मतलब डिकोड करके जो पॉइंटर्स उठ करके आएगा, जैसा कि inconsistent with the fact in issue, और दूसरा है प्रोबेबल और इम्प्रोबेबल, हाईली प्रोबेबल और इम्प्रोबेबल, और तीसरा है existence and non existence of a particular fact, जो कि हाईली प्रोबेबल और इम्प्रोबेबल बनाता है। ठीक है, अभी मैं आपको बताती हूँ सम प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के बारे में। कोर्ट में एज इम्पीचेबल एविडेंस के तौर पर लिया जाता है। तो सबसे पहले देखिए, डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई को प्रूफ करने के लिए highly reasonable conclusive evidence court में देना पड़ता है। वो एक डायरेक्ट एविडेंस भी हो सकता है या फिर सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस भी हो सकता है। So in the case of Dharmveer Singh versus state, ये केस में क्या हुआ था, जो मतलब इनके ऊपर एक मर्डर के चार्ज दिया गया था, बट इन्होंने बताया उस दिन गांव में नहीं था, गांव के बिल्कुल पास में जो एक शहर है उसको विजिट करने के लिए मैं गई थी। और कोर्ट ने बोला दैट जो शहर आप विजिट करने के लिए गए थे वो गांव के बिल्कुल बगल में ही है। इसका मतलब ये कभी भी नहीं होता है दैट जो मर्डर आपने किए हो वहाँ पर आप प्रेजेंट नहीं हो सकते हो और वहाँ पर मतलब मर्डर करके आप फिर से वो टाउन में चले गए हो। सो, ऐसा करके आप डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई प्रूफ नहीं कर सकते हो। इसके लिए एक हाईली रीजनेबलनेस वाला एंड ट्रस्टवर्दी एक कोजेंट एविडेंस कोर्ट में देना पड़ता है जिसके तहत आप जो एलिबाई है उसको प्रूव कर सकोगे। So let's say for an example, suppose आप मेरे घर पर डिनर पर आ रहे हो, ठीक है, और डिनर पर आने के लिए हो सकता है आप कुछ मिठाई वगैरह लेके आ सकते हो, कुछ और चीज़ लेके आ सकते हो, ठीक है। बट सपोज आप मेरे घर पर डिनर पे आ रहे हो और बैग में एक चाकू लेकर के, ठीक है, तो यहाँ पर क्या ये पॉसिबल है चाकू लेकर के? कौन किसी के घर पर डिनर पे चाकू लेके जाते हैं भाई? अगर यहाँ पर कोई मर्डर वगैरह हो जाता है तो आपका इंस्टेंट जो मेंटल एलिमेंट है मेंस रिया अट्रैक्ट हो जाएगा, क्योंकि डिनर पे तो कोई चाकू लेकर के नहीं आता है। दैट्स मीन्स व्हाट, आप पूरा प्री प्लान करके मर्डर करने के लिए चाकू लेकर के आए थे। तो ऐसा करके सारा का सारा चीज़ के साथ mens rea mental element, actus rea physical element का कनेक्शन बिठाना पड़ता है। अभी एक और सिचुएशन देखिए, सपोज आप मेरे घर पर डिनर पर आए हो और एक वाइन का जो बॉटल है वो ला करके, just giving you an example, okay, so wine का बॉटल ला करके आप मतलब डिनर टेबल पर रखे हो, ठीक है। So by the heat of the moment ऐसा कोई आर्ग्यूमेंट्स वहाँ पर छेड़ जाता है और by the heat of the moment आप वो वाइन के बॉटल जस्ट ऐसे करके तोड़े और मतलब उससे मर्डर कर दिए।
तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर आपको बहुत सारा मतलब, अ, हीटेड आर्ग्यूमेंट्स था या फिर नहीं था, पुराना कोई ग्रज था या फिर नहीं था, ऐसा करके प्रूव करना पड़ता है। बट जब भी आप चाकू लेकर के आओगे वहाँ पर मतलब हंड्रेड परसेंट मेंस रिया अट्रैक्ट हो जाता है दैट मर्डर करने का प्लानिंग के साथ ही आप वहाँ पर गए थे, ठीक है। और मूवी में एक जगह याद है जहाँ पर सीसीटीवी कैमरा वाला जो पोर्शन है वो चेक किया जा रहा था, वो क्यों, मतलब उनका प्रेजेंस था या फिर नहीं था उसको ही चेक करने के लिए। तो वीडियो के एकदम आखिर में आ गई हूँ और यहाँ पर सिर्फ दो पॉइंट बता करके इस टॉपिक को खत्म करूँ। सो आई होप आपका मैं ज़्यादा समय नहीं लिया है इस चीज़ को समझाने के लिए। और ये जो डॉक्ट्रिन ऑफ एलिबाई है ये दो थ्योरी पर बेस्ड है, ठीक है, theory of fact of presence. So ये जो पॉइंट है इसको डिस्कस किया गया था in the case of Nath Pandey case, ठीक है। और दूसरा है थ्योरी ऑफ इनकंसिस्टेंसी। ऐसा करके आपको ये पॉइंटर्स को याद रखना है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है please don't forget to like, share and subscribe my channel. तो मिलती हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो पर। Till then stay happy, stay blessed, keep learning new things and thank you so much for watching this video. Have a nice day.